स्वागात है आप से विका होम लिमेट फूट्स पर आज हम दिवाली स्पेशल लाए हैं मुंग दाल के लंडू तो कि बहुत ही आसान और बहुत ही अच्छे बनने वाई लंडू है तो आप लोगे जरूर वीडियो अं तक दिखे गया और देखने के बाद आप अपने घर पर जरूर ट्राइ करें और आप सभी का एक्सपिरांस भी पर हमारे चैनल पर जरूर शियर कीजेगा तो आकर में अंत्मे वीडियो होने के बाद आप मारे चैनल को सब्सक्राइब करें और उसकी नोटिफिकेशन जानने के लिए बैल आइकन पर जरू क्लिक कीजेगा और अगर आपका मारे वीडियो पसंद आता है तो लाइक बटन पर जरू क्लिक कीजेगा लीजेड यह पर सबसे पहले में हमारी दाल को भून लेंगे जो कि हमने एक से दो घंट तक भीगने रखा था और भीगने के बाद हमने से किचन टावल से अच्छे से सुका और उच्छा इसमें खुश्बू भी आ रही है डाल की यहां पर फ्लेम हाई पर रखा है मेरे 15 मिट तक अगर आपकी डाल जल्दी भून जाती है तो आप 10 मिट भी लग सकते इसमें और इसमें हम एट करेंगे अलमंड्स और कैश्यूस और इसे भी हम 1-2 मिट तक भून देखिए यह अच्छे से बुन कर रेडी हो गए है अब हम क्या करेंगे इसको एक बॉल में लेंगे कम्प्लीटली कूल करने के बाद हम इसका अच्छी से पॉडर बना लेंगे अब हम लिए पैन में घी असलिए गई यहां पर मैं इस्तेमाल कर रहा हूं गी गरम हो गया है और अब अब जो हमने दाल को पॉडर बना लिया था वह भी हां पर हम इसको घी के अंदर बुनेंगे यहाँ पर फ्लेम हाई ही है आप इस तरह से इसको अच्छे से मिक्स कर लें घी के अंदर तो घी अच्छे से मिक्स हो गया हमारे मूंग डाल के यह पॉडर में और अब हम और अच्छे खुच भी बढ़ाने के लिए एट करेंगे काड़मन पॉडर ज्योंकि बहुत अच्छा स्मेल भी देगा और अच्छा सा टेस्ट भी आएगा लगबर यहाँ पर छे से साथ मिट लगे हमको तो लेजे भुनकर बिल्कुल रेड़ी है हमारी मुंग डाल का यह जो हमने मिक्स्रन जो बनाया है लड़ू के लिए यहाँ पर हम करेंगे फ्लेम आफ और अब हम इसको दूसरे बरतर में निकाल लेंगे हम इसको गरम गरम मिश्रन में हमको आड़ नहीं करना है जो कि हम पॉडर लेंगे शुगर पॉडर थोड़ा सा इसको थंडा करेंगे देखे थोड़ा सा थंडा हो गया लेकिन अभी भी गरम ही है उसे में हम यहाँ पर आट करेंगे शुगर पॉडर अच्छे से इसको मिक्स कर ले ध्यान रहे आपका मिश्रन ज्यादा गरम ना रहे जब आप पॉडर मिक्स करेंगे इसमें वह नाव मेल्ट हैने लेगेगा देखिए हमने अच्छे से इसको मिक्स कर लिया है और अब इसके लड़ू बनने के लिए बिल्कुल रेडी है तो चलिए अब हम इसके लड़ू बनाएंगे यहाँ पर मैं अपने इच्छा नुसार यहाँ पर लड़ू कर शेप दिऊंगा आप चाहे चोटे या बड़े ब बनाओंगा इस तरह से मैंने लड़ू बना लिया है देखिए एक लड़ू बनकर रेडी है इस तरह से हम पूरे मिश्रन के पूरे लड़ू बनाएंगे तो लिजब पूरे लड़ू बनकर रेडी है हमने इसे गानिश किया है finely chopped almonds के साथ दिवाली स्पेशल लड़ू बनकर रेडी है थैंक यू वेरी मच होप यह पूल लाइक आर वीडियो